नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज की इस वीडियो में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, पहले आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लें। जो मित्र पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। सबसे पहली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। लिखा है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से जीआईसी अध्यापकों के लिए निकली बम्पर भर्ती। आपको एक बात और बता दूँ कि अब आपको जो भी सूचनाएं दी जाएंगी वो क्रम से दी जाएंगी, जिस तरीके से थंबनेल में सूचना लिखी होंगी उसी सीरियल से आप लोगों को सूचनाएं बताई जाएंगी। हम लोग बात कर रहे थे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से निकली अध्यापकों की भर्ती की। जीआईसी राजकीय इंटर कॉलेजों में जो लेक्चरर की भर्ती होती है वो भर्ती आ गई है और इस बार बहुत सारा बदलाव भी कर दिया गया है। पहले ये परीक्षा एक स्क्रीनिंग टेस्ट और साक्षात्कार के माध्यम से होती थी, अब इसमें प्री और मेंस होगा। ये है बड़ा बदलाव। और यहाँ पर जो विस्तृत विवरण है ये संक्षिप्त विज्ञप्ति है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से जारी हुई है। लिखा हुआ है कि इस परीक्षा का विस्तृत विज्ञापन यानी कि आज 22 दिसंबर 2020 को आयोग की वेबसाइट यानी U P P S C dot U P dot N I C पर उपलब्ध होगा, जिसमें ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया, शुल्क जमा करने की प्रक्रिया, जाति प्रमाण पत्रों का प्रोफार्मा, प्रारंभिक तथा मुख्य परीक्षा के विषय, पाठ्यक्रम, परीक्षा केंद्रों, जिलों के नाम, कहाँ कहाँ परीक्षा होगी, पूरी जानकारी जब विस्तृत नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा तब दे दिया जाएगा। लेकिन पदों का विवरण यहाँ पर दे दिया गया है। लिखा है रिक्तियों का विवरण, वर्तमान में चयन हेतु रिक्तियों की संख्या चौदह सौ तिहत्तर है, जिसमें पुरुष शाखा हेतु नौ सौ इक्यानवे और महिला शाखा हेतु चार सौ बयासी रिक्तियां हैं। विषयवार, आरक्षणवार पुरुष एवं महिला शाखा हेतु रिक्तियों का विवरण विस्तृत विज्ञापन के बिंदु संख्या छह में दिया गया है। शैक्षिक अर्हता भी विस्तृत नोटिफिकेशन से जानकारी मिलेगी। अगर आयु की बात करें तो वही है जो उत्तर प्रदेश में आयु मिनिमम होती है और अधिकतम होती है, यानी कि मिनिमम इक्कीस और अधिकतम चालीस वर्ष की आयु दी गई है। और जो आरक्षित वर्ग के विद्यार्थी हैं उनको छूट भी दी गई है। ऑनलाइन आवेदन की जो डेट है वो 22 दिसंबर रखी गई है। लास्ट डेट है 18 जनवरी के पहले पहले आप लोगों को आवेदन भर देना है। इसके बाद अगली सूचना है नई शिक्षक भर्ती धरना प्रदर्शन की। कल d el ed के बहुत सारे विद्यार्थी, बहुत सारे तो नहीं कहूँगा, 20-22 विद्यार्थी कहूँगा कि लगभग 20-25 विद्यार्थी लखनऊ गए थे और ये विद्यार्थी मांग कर रहे थे कि सरकार अब जल्द से जल्द नई शिक्षक भर्ती की घोषणा कर दे। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि d el ed प्रशिक्षुओं ने नई शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर के सोमवार को बेसिक शिक्षा निदेशालय निशातगंज लखनऊ पर धरना दिया। प्रशिक्षुओं ने सरकार से जल्दी ही एक नई बड़ी शिक्षक भर्ती घोषित करने की मांग की। धरना दे देने वाले बहुत सारे विद्यार्थियों के यहाँ पर नाम भी लिखे हुए हैं। ये विद्यार्थी खुद ही कंफ्यूज हैं कि धरना किस लिए था। एक तरफ तो विद्यार्थी नारे लगाते हैं कि बीएड को बाहर करो, दूसरी तरफ नारे लगाते हैं कि नई शिक्षक भर्ती लाओ।
अलग अलग तरीके से काम कर रहे हैं, इसलिए वहाँ पर बहुत कम विद्यार्थी गए। और जबकि इन विद्यार्थियों को, सभी विद्यार्थियों को एकजुट होकर के, चाहे वो बीएड के अभ्यर्थी हों, चाहे वो डीएलएड के अभ्यर्थी हों, सभी विद्यार्थियों को एक होकर के नई शिक्षक भर्ती की मांग करनी चाहिए थी। अब हुआ ये कि आप लोग ये देख सकते हैं, ये वहाँ की तस्वीरें हैं लखनऊ की, जो विद्यार्थी गए थे नई शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर के। इस तरीके से 15-20 विद्यार्थी जाकर के वहाँ बैठे रहे, नारेबाजी करते रहे और परिणाम मिला शून्य। तो जब तक कोई धरना प्रदर्शन सफल नहीं हो सकता है, जब तक विद्यार्थियों की संख्या ज़्यादा ना हो, विद्यार्थी संगठित ना हो, सब विद्यार्थी एक ना हो। अपनी क्लास के 15-20 बच्चे लेकर के धरना प्रदर्शन आप लोग करेंगे तो विद्यार्थियों की भी बदनामी होगी। इसके बाद में अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की कुछ और भी सूचनाएं हैं, जैसे कि मैंने कल आप लोगों को बताया था कि कल एक परिणाम भी जारी हुआ है। और लोक सेवा आयोग की आर ओ ए आर ओ दो हज़ार आर ओ ए आर ओ मुख्य परीक्षा आज से लिखा है यूपीपीएससी प्रयागराज लखनऊ गाजियाबाद में 12 केंद्र पर होगी परीक्षा। आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह की जो मुख्य परीक्षा है वो आज से शुरू हो रही है और तीन जगह होनी है, प्रयागराज, लखनऊ और गाजियाबाद में। जिन विद्यार्थियों को की ये परीक्षा है उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएं। वहीं पर लिखा हुआ है कि प्रवक्ता विद्युत अभियंत्रण के 80 पदों का परिणाम घोषित। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 2014-15 में प्राविधिक शिक्षा विभाग के लिए विज्ञापित प्रवक्ता विद्युत अभियंत्रण के 80 पदों का परिणाम घोषित कर दिया है। तो लोक सेवा आयोग ने जितनी भी पुराने परिणाम थे, पुरानी भर्तियां थी, उनको लगभग लगभग पूरा कर लिया है। लोक सेवा आयोग की कुछ और भी सूचना है कि एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के लिए कल विकी खान यानी प्रतियोगी छात्र मोर्चा के जो सदस्य है कल गए थे लोक सेवा आयोग और यहाँ पर लिखा है नियुक्ति के लिए रोकी गई फाइलों पर जल्द निर्णय लेने की मांग लोक सेवा आयोग की ओर से राजकीय माध्यमिक विद्यालयों के लिए। तो मैंने आप लोगों से बताया था कि ये विद्यार्थी दो दिन पहले कि ये विद्यार्थी जाने वाले हैं लोक सेवा आयोग और ये मांग कर रहे हैं कि जिन विद्यार्थियों को रोक लिया गया है, खासतौर से कला वर्ग के अभ्यर्थी, जो विद्यार्थी बीएड नहीं है जिनको रोक लिया गया था, और हिंदी वाले भी बहुत सारे अभ्यर्थी थे जिनकी, जिनको विषय को लेकर के विवाद था, यानी कि उनका इंटरमीडिएट में संस्कृत नहीं था, इस तरीके के विवाद था, तो बहुत सारे विद्यार्थियों को रोक लिया गया। इसलिए विद्यार्थी कल गए थे और वहां पर ज्ञापन भी दिया है और चेतावनी भी दी है कि अगर जल्द निर्णय नहीं लिया गया तो फिर एक बड़ा प्रदर्शन हो सकता है। और इस ज्ञापन में प्रतीक्षा सूची के बारे में भी पूछा गया है। अगली सूचना है पुलिस विभाग की जेल वार्डर फायरमैन भर्ती का परिणाम जनवरी के अंत तक। चार साल से अटकी जेल वार्डर फायरमैन और घुड़सवार पुलिस भर्ती का परिणाम जनवरी के अंत तक आ जाएगा। इसके बाद दौड़ कराई जाएगी और फिर अंतिम परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड के अध्यक्ष राजकुमार विश्वकर्मा ने बताया कि भर्ती बोर्ड का लक्ष्य है कि जनवरी में परिणाम घोषित करके फरवरी के पहले या दूसरे सप्ताह में दौड़ करा दी जाए। उनका कहना है कि इस भर्ती प्रक्रिया में पहले ही काफ़ी विलंब हो चुका है और ऐसे में जल्द से जल्द परीक्षा का परिणाम घोषित करके नौकरी देने की कवायद की जा रही है। तो बहुत जल्द जैसे ही आपका परिणाम आएगा वैसे ही इन विद्यार्थियों की दौड़ शुरू हो जाएगी। और पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं राजकुमार विश्वकर्मा जी से भी आज कुछ लोगों की मुलाकात होनी है, खासतौर से दरोगा भर्ती के विज्ञापन को लेकर के। मीडिया के कुछ लोग हैं जिनसे मुलाकात होनी है और जो भी आज अपडेट होगी कुछ ना कुछ जरूर दरोगा भर्ती के लिए जो बातें हैं वो निकल करके आएंगी। और अब बात कर लेते हैं d el ed 2021 की। लिखा हुआ है कि d el ed 2021 में प्रवेश की तैयारियां, दो लाख बत्तीस हजार सीटों पर होगा प्रवेश। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि d el ed 2021 में प्रवेश की तैयारियां शुरू हो गई हैं। पूरी संभावना है कि जनवरी 2021 के अंतिम हफ्ते से ऑनलाइन आवेदन प्रवेश के लिए लिया जाएगा। यह प्रवेश प्रक्रिया मार्च तक पूरी होगी, जिससे कि अप्रैल से कक्षाएं भी शुरू हो सके। सचिव ने बताया कि d el ed के दो लाख बत्तीस हजार सीटों पर अभ्यर्थियों का प्रवेश होना है। वहीं पर d el ed की कुछ और भी सूचनाएं हैं। आ, लिखा है कि d el ed 2017 व 2018 के तृतीय सत्र का जो रिजल्ट है वो शीघ्र घोषित हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। हाँ, एक सूचना और, जिन जो विद्यार्थी पढ़ाई करना चाहते हैं इस चैनल पर, तो वो लोग प्लेलिस्ट में जाकर के वीडियोस देख सकते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान के लिए अलग से प्लेलिस्ट बना दी गई है, हिंदी की जो है अलग से प्लेलिस्ट बना दी गई है। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो, तो लाइक अवश्य कर दिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।